आयोध्या के बाद अब काशे के बारी आज़ें चुकी है नमस्कार धर्म्यान के दर्शिकों का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ कविताराना शिवकी नगरी काशिक में मौझूद ग्यानवापी का सच क्या है दिर है या फिर मज्जिद इसका खुलासा अब सर्वे रिपोर्ट के आने के बाद हो चुका है आपको बतादू कि 52 दिनों तक ग्यानवापी में ASI ने सर्वे किया और अब जियाकर अपनी सर्वे की रिपोर्ट इसने पेश किया और इसी सर्वे रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि 17 शताब दिन में ग्यानवापी में मंदिर तोड़कर ग्यानवापी जो मस्जिद है उसे च तरफ तो देखिए उदू पक्षकारों में बहुत खुशी का महौल है हरर महादेव के नारे चारों तरफ लग रहे हैं और इसी सर्वे रिपोर्ट के जो पाच पॉइंट्स है सर्वे रिपोर्ट में किस प्रकार से बताया गया है कि मस्जिद से पहले वहां मंदिर था इसको लेकर जो एड़ोकेट हैं विश्व जैन ने क्या कुछ कहा अपने फाइफ पॉइंट्स में उन्होंने पूरी पूरी पिक्चर क्लियर कर दिये कि आखिरकार कैसे मंदे को मस्जिद पना दिया गया सतरवी शताबदी में और अब जाके बारी आई है काशिकी देखिए उनक अब प्री एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर पे एसाइए ने डिटेल फाइंडिंग दी है वह मैं आपको पड़के बता रहा हूं वेस्ट ऑन दी साइंटिफिक स्टेडी जन अब्सर्वेशन्स ऑन दी सेंट्रल चेंबर और में एंट्रेंस ऑफ दप्री स्ट्रेंग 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 स यहां पर इस्तमाल किया गया एसाइ का जो कंक्लूजन है मैं बता रहा हूँ it can be said that मतलब यह कहा जा सकता है that there existed a large Hindu temple prior to the construction of the existing structure मतलब अभी जो structure है इस structure के पहले एक यहां पर large Hindu temple था यह बात ASI कह रही है कि यह बात कही जा सकती है तो इसमें कुछ प्रमाण मिले है अब उसके बाद central chamber और जो main entrance है उस पर जो ASI का conclusion है वो मैं पढ़के बता रहा हूं this temple has a big central chamber and at least one chamber to the north south east and west respectively remains of three chambers to the north south and west still exist but the remains of the chamber to the east and any further extension of it could not be ascertained physically as the area is covered under a platform with stone flooring central chamber of the pre-existing structure forms the central hall of the existing structure मतलब ASI यह कह रहा है कि जो यहाँ पे था मैं इसको फिर से हिंदी अनुवात कर दे रहा हूं कि यहाँ पे already a pre-existing structure था और pre-existing structure का क्या सुरूप था उसकी यहाँ पे उन्होंने detailing की है पिर इसके बाद western chamber और western wall के बारे में जो ASI ने finding दी हो बता दा दा Eastern half of the western chamber still exists whereas the super structure of the western half has been destroyed this chamber was also connected with the north and south chambers through a corridor accessible from its north and south entrances respectively remains of this corridor in the northwest side came to light on removal of garbage and debris this the western wall of the existing structure is the remaining part of a pre-existing Hindu temple यह बहुत महत्पूर finding ASI की ASI ने कहा है कि जो पश्चिमी दिवाल है इस तता कतित मस्जित की यह पार्ट है एक pre-existing Hindu मंदर का मतलब ASI यह कह रहा है कि जो पश्चिमी दिवाल है यह पश्चिमी दिवाल एक Hindu मंदर का पार्ट है these words Basimidiva Gospilis wall made of stones and decorated with horizontal moldings is formed by remaining part of western chamber western projections of the central chamber and western walls of the two chambers on its north and south central chamber attached to the wall exists unchanged where as modifications have been made to the both side to both the side chambers तो ASI उसका प्रारूप बता रहे कि कैसे कैसे यहां पे एक प्री एग्जिस्टिंग हिंदू मंदिर हुआ करता था देखें, ASI ने अपनी इस रिपोर्ट को देने में बहुत सारी डिटेल्ड साइन्टिफिक स्टेडी की है और उस साइन्टिफिक स्टेडी के अधार पे ASI ने रिपोर्ट दी है महाँ पे जो इंस्क्रिप्शन है उस सताकतित मस्जिद में एक इंस्क्रिप्शन भी मिला है साती सात उस सताकतित मस्जिद में जो खंबे मिले हैं वो हिंदू मंदर के खंबे पाई गए हैं जो western wall है वो ASI ने हिंदू मंदर की western wall कही है साते साथ उसमें जो scriptures मिले हैं वो अलग-अलग भाशाओं के हैं महामुक्ती मंडप का उसमें जिक्र है अलग-अलग भाशाओं में उसमें inscriptions पाई गए हैं और ultimately ASI ने यही conclude किया है कि सत्रवी शताबदी में यहाँ पे मंदर तोड़ा गया है और जो यहाँ पे structure exist करता है उससे पहले एक pre-existing large Hindu मंदर था तेलगू, अलग-अलग कर्णनल लैंग्वेज और अलग-अलग languages में महाँ पे inscriptions मिले हैं, scriptures मिले हैं साथे साथ हिंदू देवी देवताओं की मूर्तिया भी मिली हैं वो सब भी ASI ने जिला प्रसाशन को हेंड़ोर करते हैं अब इसके बाद next हम Supreme Court का रुप करेंगे और Supreme Court में मांग करेंगे कि जो वजू टैंक का एरिया उसको खोला जाए